देश में पहली बार पांच साल की मासूम बच्ची से यौन उत्पीड़न के मामले में सिर्फ चार मिनट के अंदर पुलिस ने स्वतः ही मौके पर पहुंचकर बच्ची को संभावित अनहोनी होने से बचा लिया। पुलिस के सीसीटीवी सर्विलांस नेटवर्क सिस्टम यानी अभय कमांड सेंटर पर तैनात कांस्टेबल लाबू सिंह ने सीसीटीवी फुटेज में देखा था कि कोई व्यक्ति किसी बच्चे के साथ हैवानियत करने का प्रयास कर रहा है। उसने इसकी तुरंत सूचना गश्ती दल को दी। मौके पर पहुंचे गश्ती दल के लोगों ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। सीसीटीवी में कांस्टेबल ने देखा कि एक अधेड़ व्यक्ति बच्ची से शाम के समय सुनसान जगह पर कुछ हरकत करने में लगा है। इसे संदिग्ध मानकर कांस्टेबल ने लगातार उस पर नजर रखी और कुछ मिनट बाद ही आरोपी यौन उत्पीड़न करता हुआ नजर आया। उसने तत्काल गश्त कर रही पुलिस टीम को इसकी सूचना दी, जो सिर्फ चार मिनट में ही मौके पर पहुंच गई और रेस्क्यू कर बच्ची को छुड़ाया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। इस घटना को लेकर गत 10 फरवरी शाम को 50 साल के जगदीश को पॉक्सो एक्ट में उसी रात को गिरफ्तार कर लिया गया, जो न्यायिक अभिरक्षा में है। दादा की उम्र के आरोपी की बेटी और बेटा कॉलेज में पढ़ते हैं। एसपी धर्मेंद्र सिंह ने इस त्वरित कार्रवाई करने के लिए कांस्टेबल लाबू सिंह को सम्मान देने के लिए डीजीपी को पत्र लिखा है।